hlo friends, आज हम बात करने वाले हैं physics के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो कि आपका है आवेशों के पुनर्वितरण में ऊर्जा का ह्रास। हम आज उसका व्यंजक देखने वाले हैं। तो इससे पहले हमने जो वीडियो बनाया था उसमें हमने देखा था कि दो आवेशों, दो चालकों को जब हम आवेश देंगे तो उनका जो, उनके पुनर्वितरण में जो ऊर्जा, ऊर्जा में उभयनिष्ठ विभव होता है उसका व्यंजक हमने ज्ञात किया था। तो चलिए उसको एक बार देख लेते हैं। तो उस वाले वीडियो में हमने क्या किया था कि दो चालक लिए थे, जिस पर एक में Q1 आवेश, दूसरे में Q2 आवेश दिया था, जिसके कारण जिसकी धारिताएं थी Q1 के कारण V1 और V2 के कारण, मतलब Q2 के कारण क्या थी आपकी V2 थी। जिस विभव आपके V1 V2 और जो इनकी धारिताएं थी वो आपकी C1 C2 थी। ये हमने, ये काम हमने जोड़ने से पहले किया था। तो जोड़ने के बाद इनका विभव, विभव और जो इनकी धारिताएं होंगी वो क्या होंगी, जब हम इनको जोड़ देंगे तो इसमें जिस, जैसे Q1 वाले में आपका विभव ज़्यादा है तो वो धीरे धीरे करके क्या होगा, दूसरे वाले में बैलेंस बना लेगा, मतलब कि जितना इसमें होगा उतना ही आवेश इसमें हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि इस वीडियो में हम ऊर्जा का ह्रास कैसे निकाल। तो ये दोनों चालक हैं, एक चालक आपका ए है, एक चालक आपका बी है। तो जब ये दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं है तो इन पर आवेश आपका Q1 और दूसरे पे आवेश आपका Q2 है, जिसके कारण इनका विभव V1 और V2 है। लेकिन जब हम इनको कनेक्ट कर देंगे, इन दोनों को बराबर कर देंगे, तो इसमें क्या होगा, आवेश एक समान हो जाएगा। अगर इसमें ज़्यादा है और इसमें कम तो वो क्या होगा, बैलेंस बना लेगा। तब इनके जो, मतलब कि इनमें जो अलग-अलग विभव है V1 V2, तो वो क्या हो जाएंगे कि आपका विभव V हो जाएगा, बैलेंस बना लेगा। दोनों को जब हम कनेक्ट कर देंगे तो वो आवेश क्या हो जाएंगे, बैलेंस बना लेंगे और इनका आवेश, इनका जो विभव होगा वो क्या रह जाएगा, V रह जाएगा। तो चलिए इस व्यंजक को देखते हैं। तो हम सबसे पहले आप जानते हैं कि उभयनिष्ठ विभव के लिए इसका व्यंजक क्या होता है। उभयनिष्ठ विभव V is equal to होता है C one V one plus C two V two upon C one plus C two. इसी के बेस पे हम ये derivation सॉल्व करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। तो दोनों चालकों को जोड़ने से पहले ए और बी, बी की कुल स्थितिज ऊर्जा क्या होगी, U one is equal to C one V one का square plus half plus half C two V two का स्क्वायर। आप जानते हैं ऊर्जा, ऊर्जा U is equal to क्या होती है, हाफ सी वी स्क्वायर। ये आपकी ऊर्जा होती है। इसके लिए जब हम U1 निकालेंगे, जब मतलब कि आपका जो ये परिपथ है वो जोड़ने से पहले है, ए और बी को जोड़ा नहीं गया, तब आपकी स्थितिज ऊर्जा क्या होगी, U one is equal to half C one V one square और plus half C two V two square. कहाँ से आया ये आपका, ये स्थितिज ऊर्जा का formula होता है U is equal to half C V square. ये आपका धारिता और ये विभव के लिए formula होता है, उसी से हमने ये व्यंजक निकाला। तो अब हम ये हमने जोड़ने से पहले निकाला है, तो चलिए जोड़ने के बाद देख लेते हैं कि कितना हो जाएगा। तो जोड़ने के बाद क्या होगा कि अभी हमने विभव जो आपके V one V two इसमें ऐड किए हैं, बट अब क्या होगा कि जोड़ने के बाद जब हम इनको जोड़ देंगे तो ये विभव दोनों क्या हो जाएंगे, समान हो जाएंगे। तो अब U two is equal to क्या हो जाएगा, हाफ सी वन धारिता तो वही रहेगी, बट विभव आपके क्या हो जाएंगे, वी हो जाएंगे, plus V square plus half C two V square, मतलब विभव दोनों क्या होंगे, सेम हो जाएंगे। तो चलिए आगे देख लेते हैं। अब आप you to में देखिए कि you to में कुछ कॉमन आ रहा है, कुछ एक बटे दो दोनों में सेम है, एक बटे दो और वी स्क्वायर, तो इनको हम कर लेते हैं कॉमन, एक बटे दो वी स्क्वायर, तो बचेगा क्या आपका C one plus C two. और यहाँ आप जानते हैं कि v का मान, ये उभयनिष्ठ विभव का हम आपको पहले ही इक्वेशन वन उसका नाम दे चुके हैं, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, v की वैल्यू पुट कर देंगे। तो चलिए पुट कर लेते हैं। तो half C one plus C two, तो v की वैल्यू आपकी क्या है, C one V one plus C two V two बटे आपका क्या है, C one plus C two. अब क्या करेंगे हम कि ये जो सी वन सी टू आपका है इसका अंदर हम क्या कर लेंगे, गुणा कर लेंगे। तो चलिए कर लेते हैं। तो आप यहाँ से देख सकते हैं C one plus C two ऊपर है और ये गुणे में है और ये भाग में सी वन सी टू, तो एक सी वन सी टू से एक सी वन सी टू हो जाएगा कैंसिल। और अब देखिए यहाँ पे स्क्वायर है तो एक सी वन सी टू आपका बच जाएगा। चलिए बचे वाले को नीचे लिख लेते हैं। तो बचेगा क्या आपका, C one V one plus C two V two का स्क्वायर बटे C one plus C two, इतना आपका बच जाएगा। तो ये आपने देखा कि हमने जोड़ने से पहले कुल ऊर्जा निकाली और जोड़ने के पश्चात ये ऊर्जा निकाली। तो अब हमें क्या करना है, अभी हम अब हमें ऊर्जा का ह्रास निकालना है कि कितनी ऊर्जा इसमें व्यय हो रही है। तो चलिए उसको निकालते हैं। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, यू ऊर्जा ह्रास U one minus U two. तो हम यहाँ पे you one और you to के मान पुट कर लेंगे। तो चलिए पुट कर लेते हैं। तो you one की आपकी वैल्यू है एक बटे दो C one V one square plus half C two V two square, और ये आपकी you to minus में आएगा पूरा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, half C one V one plus C two V two का होल स्क्वायर बटे C one plus C two. तो ये हमने माइनस में कर लिया है। अब चलिए यहाँ पे तो कुछ नहीं है, अब यहाँ पे पूरे में कॉमन क्या है आपका, एक बटे दो कॉमन है, तो उसको कर लेते हैं बाहर। तो एक बटे दो को हम बाहर कर लेते हैं। तो एक बटे दो, अब अंदर क्या बचेगा, अंदर आपका बचेगा C one V one square plus C two V two square minus C one V one plus C two V two का होल स्क्वायर बटे C one plus C two, ये आपका बच जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसके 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 बटे में C one plus C two, इसके वाले में कुछ नहीं है तो हम क्या करेंगे, इसके बटे में कर देंगे एक और दोनों का ले लेंगे हम लघुत्तम। तो चलिए लघुत्तम ले लेते हैं। अब हम एक बटे दो कर लेंगे आपका बाहर, तो यहाँ पे बचेगा क्या, C one V one square plus C two V two square, और ये सी वन सी टू का हो जाएगा यहाँ पे गुणा C one plus C two, ये आपका इतना हो गया और यहाँ पे बीच में लग जाएगा माइनस, तो यहाँ पे कितना बचेगा, C one V one plus C two V two का होल स्क्वायर, नीचे कितना रहेगा लघुत्तम आपका C one plus C two. अब हम क्या करेंगे कि इसका होल स्क्वायर तोड़ लेंगे और सी वन सी टू से पूरे में अंदर गुणा करा लेंगे। तो चलिए करा लेते हैं। तो चलिए अंदर गुणा करा लेते हैं। तो पहले हम सी वन का गुणा कराएंगे, तो सी वन का क्या हो जाएगा, C one square V one square, फिर सी वन का यहाँ पे तो plus C one C two V two का स्क्वायर, फिर सी टू से गुणा कराइए plus C one C two V one का square plus C two square V two square, इतना हो गया। अब होल स्क्वायर तोड़िए, तो यहाँ पे अंदर क्या आ जाएगा, C one square V one square plus C two square V two square plus two C one C two V one V two, और आपका बटे में क्या आ जाएगा, बटे में आपका आ जाएगा C one plus C two. अब जो कटने वाली चीज़ें हैं उनको हम काट लेंगे, बाकी सबको रख लेंगे। तो आप यहाँ से देखिए C one C one V one square C one V one square plus का माइनस का ये आपका हो जाएगा cancel, C one C two square V two square C two square V two square ये आपका हो जाएगा कैंसिल। तो अब इस पूरे में देखिए कि पूरे में, चलिए पहले लिख लेते हैं पूरी, तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो बचेगा आपका क्या, C one plus C two C one C two V one square plus C one C two V two square plus यहाँ पे माइनस होएगा, minus two C one C two V one V two, इतना आपका हो गया। तो आप पूरे में कॉमन क्या है, पूरे में आपका C one C two common है, तो चलिए इसको कॉमन ले लेते हैं। एक बटे दो आपका रहेगा बाहर, सी वन सी टू भी आपका हो जाएगा कॉमन। अब हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे बचेगा क्या, V one square plus V two square minus two V one V two बटे C one plus C two, इतना आपका बच जाएगा। तो अब यहाँ से क्या होगा, ये आप देख सकते हैं, ये आपका V one minus V two का होल स्क्वायर है। तो चलिए इसको कर लेते हैं, एक बटे दो सी वन सी टू बटे C one plus C two, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, V one V one minus V two का होल स्क्वायर। तो आपके ऊर्जा ह्रास के लिए व्यंजक जो है प्रूव्ड हो चुका है। इतना ही हमें निकालना था। ये आपका व्यंजक है किसका, ऊर्जा ह्रास का। तो आई होप आपको वीडियो समझ में आया। समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.